क्या आपकी ज़िंदगी में किसी थर्ड पार्टी की वजह से तूफ़ान आ गया है? क्या आपकी ज़िंदगी बिखर के रह गई है ऐसे लोगों की वजह से जिन्होंने आपको कुछ भी नहीं समझा, जिन्होंने आपकी वैल्यू नहीं समझी? आपने मनाने की, समझाने की सारी कोशिशें कर ली, लेकिन आपके पार्टनर ने आपका साथ नहीं दिया और किसी थर्ड पार्टी सिचुएशन की वजह से आपका रिलेशनशिप टूट चुका है, तो आज की रीडिंग आपके लिए है। सो हेलो एवरीवन, मैं Ritu Bhardwaj tarot reading 2190 से मेरे चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आशा करती हूँ आप सब लोग खुश होंगे, पॉजिटिव होंगे और आगे बढ़ रहे होंगे। So general collective timeless reading है, जितना भी पार्ट आपके साथ रेजोनेट करेगा उतना रखिएगा, बाकी का छोड़ दीजिएगा। ऑल साइन रीडिंग होती है, सारे ही साइन वालों के लिए ये रीडिंग है और आप और आपके पार्टनर जिस भी जेंडर के हैं इस रीडिंग को देख सकते हैं। सो, अगर आप लोग पर्सनल सेशंस बुक करना चाहते हैं, पर्सनल रीडिंग्स बुक करना चाहते हैं तो स्क्रीन पर नंबर है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक है। आप लोग ग्रुप ज्वाइन कीजिए और अपने पर्सनल पर्सनल सेशंस आप बुक करवा सकते हैं। बट आपको ध्यान रखना है पर्सनल सेशंस पेड होते हैं, चार्जेबल होते हैं, सो, तभी आप लोग वहाँ पर मैसेज कीजिएगा। ओके, सो चलिए शुरू करते हैं इस रीडिंग को और देखते हैं क्या बता रहे हैं ये कार्ड्स आप लोगों के बारे में। सो इंस्टाग्राम, यूट्यूब और फेसबुक, आप किसी भी सोशल मीडिया पे जाकर के हमें ज्वाइन कर सकते हैं। सो, एक प्रेयर के साथ मैं इस रीडिंग को शुरू करूँगी। So I am happy, healthy, beautiful, smart and a powerful person. I want love, peace, money and success in my life. So all the divine energies, Bajrangbali universe, angels, please बताइए क्या कुछ है व्यूअर्स की लाइफ में। सो, कुछ आपकी एनर्जीज यहाँ पर चेक करते हैं, थर्ड पार्टी के एनर्जीज चेक करेंगे और आपके पार्टनर की एनर्जीज भी चेक करेंगे। और लास्ट में आएगा गाइडेंस जो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, स्किप नहीं करना है आपको वीडियो को। तो चलिए शुरू करते हैं इस रीडिंग को और मैं स्प्रेड करना स्टार्ट कर रही हूँ। कनेक्ट हो जाइए कार्ड्स के साथ। आपके विशेज़, आपकी मैनिफेस्टेशंस कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। आप लोग क्या चाहते हैं आपकी लव लाइफ में, करियर लाइफ में, पर्सनल लाइफ में, प्रोफेशनल लाइफ में। ओके, सो मैनिफेस्टेशंस लिखेंगे तो ज़रूर पूरी होगी। सो स्टार्ट करते हैं। ओके, सो फर्स्ट कार्ड ही यहाँ पर जस्टिस का कार्ड आ गया है। ओके, सो लीब्रा तुला राशि सबसे प्रोमिनेंटली निकल करके आई है। ओके, सो चलिए और कार्ड स्प्रेड लेते हैं। ओके, नेक्स्ट आया है डेविल का कार्ड, मकर कैप्रिकॉन राशि प्रोमिनेंटली आ गई है। Nine of sword, Gemini, Libra, Aquarius, Mithun, Tula, Kumbh राशि। Ace of cups, Cancer, Pisces, Scorpio, Kark, Mean, वृश्चिक राशि। टू ऑफ स्वॉर्ड आया है यहाँ पर।
Seven of cups, okay, four of wand, Aries, Leo, Sagittarius, मेष, सिंह, धनु राशि आए हैं। सेवन ऑफ वॉन्ड आया है, okay. Ten of pentacles, Taurus, Virgo, Capricorn, वृषभ, कन्या, मकर राशि आई है। Six of cups, okay, judgement का कार्ड भी आ गया है। लास्ट देख लेते हैं, थ्री ऑफ स्वॉर्ड का कार्ड आया है। सो देखिए ये यहाँ पर आए हैं कुछ आपकी एनर्जीज निकल करके क्या क्या हो रहा है यहाँ पर। सो, देखिए सबसे पहली बात तो ये कि आपके मन में आपके पार्टनर के लिए बहुत बहुत ज़्यादा मुझे प्यार यहाँ पर दिखाई दे रहा है। आप में से कई लोग आज भी ऐसे हैं जो इतनी इतना सब होने के बाद भी, इतनी सब बातें होने के बाद भी कहीं ना कहीं आपके दिल में बहुत ज़्यादा प्यार है आपके पार्टनर के लिए। सो, अगर आप लोग मैनिफेस्ट कर रहे हैं तो रीयूनियन लिखेगा आप में से जितने लोग रीयूनियन चाहते हैं वो, ठीक है। सो, देखो आपने केयरिंग uh, आप हमेशा से केयर करते रहे हो, आपने आपने हर पॉसिबल कोशिश की, प्यार देने की कोशिश की, साथ देने की कोशिश की, भरोसा दिया, सब कुछ दिया, है ना। आपकी लाइफ में आपकी आपके लिए प्यार ही सब कुछ था, आपके लिए ये पार्टनर ही सब कुछ था, ठीक है। आपने कहीं ना कहीं अपनी दुनिया इस पार्टनर को मान लिया था और आपको और कुछ दिखाई नहीं दे रहा था, ठीक है। आपने आपने कभी सोचा भी नहीं था कि इस तरीके की चीज़ें भी लाइफ में हो सकती हैं या आपका पार्टनर भी आपको धोखा दे सकता है। और ये पार्टनर आपको ऐसा लग रहा था कि डिवाइन ने भेजा है, ऊपर वाले ने आपका ये साथ दिया है, तो ये कहीं ना कहीं आपको ये विश्वास हो गया था कि इसके अलावा अब और कुछ मुझे इस लाइफ में नहीं चाहिए या ये ही सब कुछ मेरी दुनिया बन के रह गया है। सो इस देखो यहाँ पर बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो आपके इमोशंस के साथ यहाँ पर गेम प्ले किया गया है, ठीक है। यहाँ पर बहुत आप लोगों को ब्लॉकेजेस दिए गए हैं, आपकी आपका रिलेशनशिप तोड़ा गया है, आपकी शादीशुदा ज़िंदगी तोड़ी गई है, आपके भरोसे को तोड़ा गया है और कहीं ना कहीं ये रिलेशन जो है इसने आपके पार्टनर ने आपको बेईमानी के साथ आपकी लाइफ हॉरिबल बना दिया है, ठीक है। यहाँ पर धोखे की वजह से आपने अपनी लाइफ में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स फेस की है। इस रिलेशनशिप में बहुत ज़्यादा गिल्ट भी हो रहा है आपको, बहुत ज़्यादा दुखी है, बहुत ज़्यादा परेशान हो रहे हो आप। इतने ज़्यादा डिफरेंसेस आ चुके हैं आप दोनों के बीच में कि ये अब ये रिलेशनशिप आपके लिए टॉक्सिक हो गया है। तो बहुत रो रहे हो आप, ठीक है, बहुत ज़्यादा स्लीपलेस नाइट्स हो गई हैं, दिन में रात में चैन नहीं आ रहा है, फीलिंग्स अब कहीं ना कहीं हर्ट हो चुकी हैं, है ना। अब आप विश्वास करना चाहो तो भी नहीं कर पा रहे हो।
राइट। ये जो भी आपकी लाइफ में थर्ड पार्टी सिचुएशन आई है ये बहुत ज़्यादा डेविल है, ठीक है। इसका जो नेचर है, इसका जो कैरेक्टर है वो डेविल नेचर का है। इसके सपने हैं बहुत बड़े बड़े, इसकी ख्वाहिशें हैं बहुत बड़ी बड़ी, इसकी भूख ख़त्म नहीं होती, इसका, इसको चैन नहीं मिलता है जब तक कि किसी का, किसी का घर ना बर्बाद कर दे, किसी की ज़िंदगी ना बर्बाद कर दे। तो इस तरीके की डेविल है यहाँ पर। आप में से कई लोग ऐसे हैं जहाँ पर आपके पार्टनर के ऊपर किसी थर्ड पार्टी ने ब्लैक मैजिक करवाया हो सकता है, कोई स्पेल वर्क करवाया हो सकता है, कुछ इस तरीके के गलत काम किए गए हैं आपके पार्टनर के साथ जहाँ पर ये आपके पार्टनर बहुत नेगेटिव हो गए आपके, आपके लिए, ठीक है। आपके लिए कुछ सोचने समझने की शक्ति आपके पार्टनर की चली गई एंड जो उनसे कराया गया, जो उनको समझाया गया, जो उनको मैनिपुलेट किया गया, वही आपके पार्टनर को समझ में आया और वही कहीं ना कहीं इन्होंने आपके साथ किया है, राइट। सो काफ़ी कुछ चीज़ें यहाँ पे चेंज हुई हैं इस थर्ड पार्टी के आने के बाद। ये थर्ड पार्टी बहुत बहुत ज़्यादा टॉक्सिक है, बहुत ज़्यादा नेगेटिविटी से भरी हुई है। पूरा टाइम इस थर्ड पार्टी के दिमाग में यही सब चलता रहता था कि आपके पार्टनर को आपसे अलग कैसे करें। आप में से कई लोग ऐसे हैं जो आज भी बहुत ज़्यादा डिप्रेस्ड हैं, है ना। रिलेशंस में प्रॉब्लम है, हेल्थ काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो रही है, कहीं आने जाने के लायक नहीं हो आप, ठीक है। उसने आपका सब कुछ बिगाड़ दिया, बिल्कुल बर्बाद कर दिया आपकी ज़िंदगी। ऐसा लग रहा है आप में से कई लोगों को कि आज भी आप नर्क भोग रहे हो, है ना। और ये चीज़ देखो इनकी लाइफ में भी बहुत जल्द आ रही है क्योंकि यहाँ पर आ रहा है, आ गया है जस्टिस का कार्ड और जजमेंट का कार्ड, दोनों ही कार्ड्स यहाँ पर आए हैं, राइट। सो क्लेम कीजिएगा जस्टिस, जो लोग जस्टिस चाहते हैं, क्योंकि कार्मिक्स बहुत जल्द इनकी तरफ आते हुए दिखाई दे रहे हैं, है ना। इनकी लाइफ में भी ब्लॉकेजेस आते हुए दिखाई दे रहे हैं। अब यहाँ पर इनकी जो भी ये लोग, इन लोगों ने छीना है ना आपसे, वो सब इनसे छिन जाएगा। अब ईश्वर बांध देंगे यहाँ पर। आपने कहीं ना कहीं प्रे किया होगा कर्मा, सो अब ईश्वर बांधेंगे इनकी हेल्थ, फाइनेंसेस, इनकी फैमिली तक इनको छोड़ देगी, है ना। और अब इनको हील होने के लिए कोई भी रास्ता मिलेगा नहीं, इनको बाहर निकलने के लिए कोई भी रास्ता मिलेगा नहीं। क्यों? क्योंकि बहुत मैनिपुलेटिव है ये थर्ड पार्टी, ठीक है। कहीं ना कहीं इसके घर वाले भी इन्वॉल्व हैं या फिर आपके पार्टनर के घर वाले दुखी हो चुके हैं इस थर्ड पार्टी की वजह से। क्यों? क्योंकि ये थर्ड पार्टी भी कहीं ना कहीं अपने किसी से मिल, किसी पुराने साथी या किसी पुराने दोस्त से मिलती है, ठीक है, जिसकी वजह से आ, आपके पार्टनर को अब तकलीफ़ होने लगी है, है ना। अब उनकी लाइफ में भी बहुत सारी चीज़ें ऐसी होने लगी हैं जो अब आपकी, आपके दुखों का एहसास अब उनको हो रहा है, है ना। अब माफ़ नहीं करेगी यूनिवर्स इनको। सेम वही सब फेस करना पड़ रहा है इनको, चैलेंजिंग टाइम जो आपने फेस किया। आपकी कोई गलती नहीं थी ना, आपकी कोई इंटेंशन गलत थी, आपने ट्रस्ट किया था ना इनके ऊपर, तो आपको चैलेंजिंग टाइम फेस करने दिया इनको, आपको चैलेंजिंग टाइम दिया। अब इनको भी सेम चीज़ें फेस करनी पड़ेंगी। आप आप भले ही माफ़ कर दो, हो सकता है आप में से कई लोगों ने माफ़ कर भी दिया हो कि आप अपने दिल पर अब बोझ नहीं रखना चाहते, अब आप इसको याद भी नहीं करना चाहते, लेकिन चीज़ें यहाँ पर यूनिवर्स में तो घूम रही हैं ना, तो वो बैकफायर तो होंगी, है ना। बहुत जल्द इनको इसका कर्मा मिलने वाला है, इनका भी पार्टनर इनको छोड़ के चला जाएगा, स्पाउस छोड़ के चला जाएगा, है ना। इसको भी रोना पड़ेगा, इसको भी रोना पड़ेगा, इसके ऊपर भी लोग हंसेंगे, इसको भी क्राइसिस झेलने पड़ेंगे, इसको इसका भी दिल टूटेगा। अगर आपका फ़ायदा उठाया है ना तो प्रॉब्लम इसको भी फेस करनी पड़ेगी। समय ज़रूर आएगा इनकी लाइफ में, बदलेगा ज़रूर, और ये तकलीफ़ इनको भी झेलनी पड़ेगी। आपके जैसे इनोसेंट इंसान, आपके जैसे भोले भाले इंसान के साथ इन्होंने गलत गेम खेला है। आपकी इंसल्ट की है ना सबके सामने, अब इनकी इंसल्ट होगी सबके सामने, पूरा कट्ठा चिट्ठा खुलेगा इनका सबके सामने। जो कर्मा इनको हिट करेगा ना, यहाँ पर ये बच भी नहीं पाएंगे उससे। कंडीशंस डाउन पे डाउन होती चली जाएंगी। और आप आप ना बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा अभी आप नाराज़ हो, गुस्से में हो, आप रो रहे हो, आप परेशान हो, ये चीज़ इनको पता है। और लेकिन ये जो थर्ड पार्टी है ना, ये बहुत ज़्यादा मैनिपुलेटिव है, ठीक है। अपने मगरमच्छ के आंसू दिखा दिखा कर, अपनी बातों में फंसा फंसा कर आपके पार्टनर को इसने अपनी तरफ किया था। अब ये कहीं ना कहीं चीज़ें बदल रही हैं, है ना। अब आपके पार्टनर को भी अक्ल आ रही है कि ये थर्ड पार्टी रिलायबल नहीं है, ना ही लॉयल है, क्योंकि लॉयल्टी की तो इसने सारी सीमा तोड़ दी ना, अब किसी और के साथ भी मिलने लगी है ये थर्ड पार्टी। सो डेफिनेटली अब आपके पार्टनर को भी एहसास हो रहा है कि चीज़ें पहले जैसी नहीं है, जैसी उन्होंने सोची थी वैसी तो नहीं है। सो अब ये भी कहीं ना कहीं एक्सपोज होने वाले हैं। इनकी लाइफ भी अब जैसे ये सोच करके गए थे वैसी तो है नहीं, ठीक है। बहुत ज़्यादा बदल रही है, चेंजेस आ रहे हैं इनकी लाइफ में भी, और सपने अब ऐसे लग रहे हैं कि बस सपने ही रह गए हैं। बहुत ज़्यादा स्ट्रगल करना पड़ रहा है इनको इस थर्ड पार्टी के साथ, बहुत ज़्यादा स्ट्रगल करना पड़ रहा है, क्योंकि डेविल है ना, डेविल अपना नेचर नहीं बदलता, दूसरों का दूसरों की ज़िंदगी खा जाता है। देखते हैं और क्या आ रहा है। The moon आया है, सी, है ना, पाइसिस मीन राशि प्रोमिनेंटली आ गए। अब इनको डर लग रहा है, अब ये घबरा रहे हैं, डर रहे हैं कि अब ये कैसे किसी को मुंह दिखाएंगे, कैसे अपना चेहरा आपको दिखाएंगे, या कैसे दुनिया का सामना करेंगे।
जो इन्होंने किया उसको फेस कैसे करेंगे? अब लोग हंसेंगे इनके ऊपर। ये आपके पार्टनर को अब एहसास हो रहा है, है ना। सी सिक्स ऑफ स्वॉर्ड, ऐसे समंदर में जाकर के फंस गई है ना इनकी नाव कि अब बस डूबना ही बचा है। यही कर्मा है, यही आ रहा है। आपको ब्लैकमेल किया ना, आपको इमोशनल ब्लैकमेल किया ना, और अब देखो इनकी हालत क्या हो रही है। अब इनकी नैया खुद ही गोते खा रही है, डूब जाएगी। किंग ऑफ कप्स, अब याद आ रही है आपकी, हाँ अब याद आ रही है, अब सोच रहे हैं आपके बारे में, अब जानना चाह रहे हैं आपके बारे में कि आप कहाँ हो और क्या कर रहे हो। कितने मतलबी हैं ये लोग, कितना कितना भरा पड़ा है, मतलब इनके अंदर बेईमानी कितनी भरी पड़ी है। सिर्फ अपने बारे में सोचना है, सिर्फ अपनी ज़िंदगी के बारे में सोचा, आपके बारे में सोचा भी नहीं, आपकी ना खुशियों के बारे में ना दुख के बारे में। कहाँ जाओगे, कैसे रहोगे, क्या करोगे, कुछ सोचा? बस अपनी अपनी धुन में, अपनी खुशियों के लिए खुद को जो अच्छा लगा वो किया। ऐसे लोग हैं ये। हैंगमैन, ऐसे लोगों के लिए आप सेक्रीफाइस कर रहे हो, ऐसे लोगों के लिए आप रो रहे हो, हाँ, अपने बारे में बिल्कुल नहीं सोच रहे हो। सोचा अपने बारे में क्या करना है, दम घुट रहा है आपका, परेशान हो रहे हो ऐसे लोगों के लिए जिन्होंने आपके बारे में एक परसेंट नहीं सोचा। क्या हो रहा है ये? किंग ऑफ कप्स, अब देखो, अब इनकी अकल ठिकाने आ रही है। अब जब उल्टे टंग गए हैं ना, अब इनको इनकी अकल ठिकाने आ रही है। अब, अब आपके बारे में सोचते हुए दिखाई दे रहे हैं। अब इनको अपनी गलतियों का एहसास भी होता हुआ दिखाई दे रहा है। अब इनको समझ में आ रही है कि आपने क्या किया इनके साथ, आपने कितना कुछ दिया इनको। अब वो आपको वापस पाना चाहते हैं। सो, अगर आप लोग मूव ऑन कर चुके हैं तो लिखिए ज़रा मूव ऑन, और आप चाहते हैं न्यू पार्टनर तो लिखिए न्यू पार्टनर, और आप चाहते हैं रीयूनियन तो लिखिएगा रीयूनियन, आप चाहते हैं कर्मा तो लिखिएगा कर्मा। कमेंट बॉक्स में लिखते जाइए, भर दीजिए कमेंट बॉक्स को, कभी ये कहीं से देखे तो इसको पता चले, है ना। नाइन ऑफ वॉन्ड, अब, अब आपको देखते रहते हैं सब तरफ से, ठीक है। कर्मा का डंडा पड़ रहा है ना, कर्मा का डंडा पड़ गया दोनों के ऊपर, बहुत बुरा, अक्ल ठिकाने आ रही है अब। अब आपको देखते रहते हैं सब जगह, क्या कर रहे हो, क्या नहीं कर रहे हो, कहाँ पर हो, आगे बढ़ चुके हो कि नहीं बढ़ चुके हो, कि आज भी रो रहे हो। पर आने की हिम्मत अभी नहीं है, क्योंकि थर्ड पार्टी है ना, अभी आने की हिम्मत नहीं है। कैसे चेहरा दिखाएंगे, कैसे आपको फेस करेंगे।
थर्ड पार्टी का ही अभी तो सिक्का चल रहा है यहाँ पर, है ना। जब ये बर्बादी होएगी ना, जब इनका रिश्ता ख़त्म होगा, और तब ये थर्ड पार्टी को ब्लॉक करेंगे, तब ये थर्ड पार्टी को ब्लॉक करेंगे। और अभी तो फ़िलहाल तो ये कुछ सोल्यूशन निकालना चाह रहे हैं, कुछ शांति चाह रहे हैं अपनी ज़िंदगी के अंदर, कुछ चाहते हैं ऐसा जो सब कुछ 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 ठीक हो जाए या कुछ बदल जाए और ये आपकी आपको अपनी ज़िंदगी में वापस ला पाए। कुछ इस तरीके के थॉट्स इनके मन में चल रहे हैं, है ना। बट कार्मिक्स ने सारी, कर्मा ने सारी अकल ठिकाने लगा दी है। अब कुछ आपके लिए गाइडेंस लेते हैं। डिवाइन प्लीज़ गाइडेंस दीजिए, बने रहिएगा लास्ट तक, गाइडेंस बहुत ज़रूरी है। आप में से कई लोग बहुत टूटे हुए हैं, आप में से कई लोग रो रहे हैं, आप में से कई लोग आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं, तो गाइडेंस बहुत ज़रूरी है। प्लीज़ डिवाइन गाइड कर दीजिए। वाओ, चेंज, चेंज का कार्ड सबसे पहले आया है। सो, फटाफट लिखिए चेंज। आप में से कितने लोग चेंज चाहते हैं? सबसे पहले अपने को बदलो, अपने को बदलो, इस दुनिया के हिसाब से बदलो। किसी के लिए आप बहुत रोए हो, अब इस पार्टनर की उल्टी गिनती शुरू हो चुकी है, ठीक है। सो यहाँ पर बदलाव की ज़रूरत है। रोने धोने वाले स्टेटस लगाना बंद करो, ठीक है। अगर आपने स्टेटस में रोना धोना कुछ लगा रखा है ना, या कुछ इस तरीके की बातें आपने स्टेटस में लिखी हुई है, या कुछ ऐसी फ़ोटो, या फिर कुछ ऐसा आपने डीपी लगाया हुआ है, या कुछ भी ऐसा आप फेसबुक पे डाल रहे हो, तो बंद कर दो। इनको बिल्कुल ये समझ में नहीं आना चाहिए कि आपकी लाइफ में आप दुखी हो। अच्छे अच्छे स्टेटस डालो, अच्छी अच्छी फ़ोटो डालो। इनको ये भ्रम हो जाना चाहिए कि आप बदल गए हो, आपकी ज़िंदगी अब दुखी हो, दुख से भरी हुई नहीं है, अब आप स्ट्रांग हो गए, अब आप आगे बढ़ रहे हो अपनी लाइफ में। ये चीज़ का एहसास करवाओ इनको, जेलस फील कराओ इनको, इग्नोर करना सीखो। सो बदलाव लेकर आओ, पीछे पीछे भागना नहीं है, चेंज करो, दुनिया में बहुत कुछ है आगे। वाह, फिर से ट्रांसफॉर्मेशन का कार्ड देखो, बहुत व्हील ऑफ फॉर्चून है ये ट्रांसफॉर्मेशन। सो फॉर्चून आपकी ज़िंदगी में आ रहा है, बदलाव आपकी ज़िंदगी में आ रहे हैं, है ना। देखो रिलेशन ऐसा होता है जो दोनों तरफ से चलता है, दोनों तरफ से चलना भी चाहिए। एक एक हाथ से ताली नहीं बजती। तो पीछे पीछे भागना बंद करो। एक साइड से सिर्फ प्यार हो सकता है, रिलेशनशिप नहीं चल सकते। प्यार सिर्फ अगर आपकी तरफ से है तो रिलेशन कैसे चलेगा? उसको एहसास होने दो, इग्नोर करो, अपने पीछे भागने दो, तब एहसास होगा आपका। इक्वल राइट्स होते हैं ना दोनों के तो रिलेशनशिप में।
है ना? अगर आपके बिना वो वो कुछ नहीं है तो उनके बिना आप कुछ नहीं हो, यही होना चाहिए ना। लेकिन आपका, आप क्या कर रहे हो कि अगर वो नहीं है तो बस अब ज़िंदगी ख़त्म, दुनिया ख़त्म, दुनिया बर्बाद। क्या दुनिया सिर्फ वही है? अगर आपने सिर्फ उनको ही दुनिया बना रखा है तो बिल्कुल बर्बाद। लेकिन ज़रा आसपास देखो, पेरेंट्स हैं, माँ बाप, भाई बहन, और भी रिश्ते हैं जो आपसे प्यार करते हैं, और भी रिश्ते हैं जिनको आपकी ज़रूरत है या जिनकी आपको ज़रूरत है। सो सबको थोड़ा थोड़ा बांट दो, ठीक है? ये दुनिया सबको थोड़ा थोड़ा बनाओ, तो अगर एक हिस्सा चला भी गया तो इतनी तकलीफ़ नहीं होगी। सो ट्रांसफॉर्मेशन बहुत ज़रूरी है। देखो बदलाव ही जीवन है, है ना? तो अपने अंदर बदलाव लाना बहुत ज़रूर ज़रूरी है। पॉजिटिव थॉट्स लाना बहुत ज़रूरी है। अवेयरनेस, अवेयर हो जाओ, अपने को गिराना बंद करो इनके पैरों में, अपनी वैल्यू करना सीखो, सेल्फ वैल्यू, सेल्फ केयर करना सीखो, अवेयर हो जाओ थोड़ा सा दुनिया में क्या चल रहा है। अपनी इम्पोर्टेंस आपने इतनी गिरा दी है कि इन लोगों को ऐसा लगता है कि भाई आपकी तो कोई वैल्यू ही नहीं है, आपको डिसरिस्पेक्ट कर लो, आपकी इंसल्ट कर लो, आपसे कुछ भी कह लो, आपको कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता, आप फिर भी पीछे पीछे भागते हो, आप फिर भी इनके बारे में सोचते हो और फिर भी आप इनके लिए अच्छा ही मांग रहे हो। सो ये आपकी वैल्यू गिरा दी है आपने, खुद ने गिरा दी है। आप ये समझो कि ये अवेयरनेस लेकर आइए आप अपनी ज़िंदगी के अंदर, अपने दिमाग के अंदर कि आप आपके लिए इम्पोर्टेंट हो, सेल्फ केयर ज़रूरी है। You are the most important person for yourself, ना कि और कोई, है ना। जब आप बहुत सालों बाद आगे जा कर के देखोगे ना, तीन साल, तीन साल, चार साल, पाँच साल बाद जब आप आगे जा कर के देखोगे और पीछे मुड़ के देखोगे ना, ये समय याद करोगे तो आपको लगेगा यार ये क्या बेवकूफ़ी हो रही थी, मैं ये क्या कर रही थी या मैं क्या कर रहा था, आज देखो मेरी ज़िंदगी और मैंने क्या बना रखी थी, किसी के पीछे पागलों की तरह रोना धोना सब कुछ चल रहा था। तो ये चीज़ अवेयरनेस है, ठीक है। इनको वैल्यू दें पर उतनी जितनी ये डिज़र्व करते, करते हैं, इतनी नहीं कि ये सिर पे चढ़ के नाचने लग जाएं। फाइन, ये अंडरस्टैंडिंग समझो, आप कोई जेल कैदी या पिंजरे में बंद पंछी नहीं हो। आपको ये समझना पड़ेगा ये आसमान आपका भी उतना ही है जितना इन लोगों का, ये दुनिया उतनी ही आपकी है जितनी इन लोगों की, आपकी खुशियाँ उतनी ही इम्पोर्टेंट हैं जितनी इन लोगों की। अगर इन्होंने आपकी वैल्यू नहीं की तो आप क्यों करते हो? अगर इन्होंने आपकी ज़िंदगी को छोड़ दिया तो आप क्यों इनके पीछे भाग रहे हो? इनको आपकी वैल्यू नहीं है, आपको इन, इनको आपकी इज्जत नहीं करनी आती तो आप क्यों करते हो? हुँ? ये चीज़ अंडरस्टैंड करनी पड़ेगी आपको। You are so so important. आपकी आपकी इंडिविजुअल लाइफ इम्पॉर्टेंट है, आप एज ए इंसान इम्पॉर्टेंट हो। इतनी वैल्यू इनको दे रहे हो जिसको आपकी वैल्यू ही नहीं है।
तो उतनी वैल्यू खुद को दे के देखो आप कहाँ से कहाँ पहुँचोगे। लाइफ में आगे बढ़ो, कुछ किसी मकसद के लिए आए हो। प्लेफुलनेस का कार्ड आया है, ठीक है। अब अपने जीवन को आगे बढ़ाओ, खुश रहना सीखो। लाइफ में बहुत कुछ है, ठीक है, सिर्फ दुख नहीं है, खुशियाँ भी है। मैच्योरिटी का कार्ड आया है, सो थोड़ी सी मैच्योरिटी लेकर के आइए अपने अंदर, है ना। सिर्फ ये ही आपके जीवन का कोई मकसद नहीं है, सिर्फ एक इंसान आपके जीवन का मकसद नहीं हो सकता। आपकी लाइफ में कुछ तो होगा ना आपका गोल, कुछ तो आपकी ज़िंदगी का मोटिव होगा। न्यू विजन लेकर के आइए, नई सोच लेकर के आइए, सक्सेसफुल बनने की कोशिश करो, प्रैक्टिकल होने की कोशिश करो, क्लैरिटी लेकर के आइए अपनी दुनिया में, अपने दिमाग के अंदर कि आपके लिए क्या ज़रूरी है। कंट्रोल, कंट्रोल करो, पीछे पीछे भागना नहीं है, कंट्रोल करो, ठीक है। सो अपने इमोशंस को कंट्रोल करो, सब करने को हमेशा तैयार मत रहो, है ना। सब उनके हिसाब से करोगे तो खुद को नीचा ही नीचे गिराते जाओगे, खुद की इंसल्ट करवाते जाओगे, खुद को डाउन करते जाओगे, अपनी वैल्यू ख़त्म कर दोगे। सो अपने को नीचे गिराना बंद करो। किसी इंसान को इतनी इम्पोर्टेंस नहीं देने की ज़रूरत है कि वो आपको ही बर्बाद कर दे, है ना। किसी के सामने अपनी वैल्यू नहीं गिरानी है। So control your emotions. Sorrow, इतना दुखी होने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। दुनिया में बहुत सुख है, बहुत कुछ है करने के लिए। बाहर निकलो इस दुख से, इस दर्द से। आसपास देखो, माँ बाप, भाई बहन, बहुत लोग ऐसे हैं, दोस्त, बहुत लोग ऐसे हैं जो आपसे बहुत प्यार करते हैं। तो सिर्फ एक इंसान के जाने से इतना दुखी होने की ज़रूरत नहीं है। आपके इनोसेंस के साथ कोई खेल ना जाए। आप मासूम हो, आपके, आपको मासूमियत तो ठीक है, ज़रूरी भी है, लेकिन अपने लिए काम करो, अपने खुद से प्यार करो। अगर ये आपके पास वापस आते भी हैं, आप रियूनियन, ये रीयूनियन चाहते भी हो, तो अपने लिए पहले सोचना, क्या ये आपके लिए इंसान सही है, क्या वापस आपको इसको एक्सेप्ट करना है या नहीं करना है। क्योंकि कर्मा जब पड़ेंगे ना इनके सिर पे तो सारी अकल ठिकाने तो आ ही जाएगी, आपकी वैल्यू करना सीख जाएंगे, सब सही गलत सामने आ जाएगा, ठीक है। सो ये थे आज के कार्ड, ये थे आज की रीडिंग, ये थी आज की गाइडेंस। आई होप आपके साथ रेजोनेट की होगी। लाइक कर दीजिएगा, शेयर कीजिएगा। हो सकता है इस रीडिंग की ज़रूरत और किसी को हो, किसी और को पॉजिटिविटी चाहिए तो शेयर कीजिएगा। सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, कर लिया है so thank you so much. Bajrangbali का, यूनिवर्स का, एंजल्स का थैंक यू करना नहीं भूलना है। क्लेम ज़रूर कीजिएगा ट्रिपल वन। सो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you and have a nice day.